हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज आप सभी के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट gk का टेन क्वेश्चन लिए हैं, जो आपके अग्रगामी आने वाले एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट साबित होगा। ये जितने भी क्वेश्चन हैं आपके previous year एग्ज़ाम में कई बार रिपीटेड हो चुके हैं फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आपके सामने इसका फर्स्ट क्वेश्चन है कि रेडियो तत्व कौन सा नहीं है। तो इस प्रश्न का चार ऑप्शन आपके सामने है। फर्स्ट ऑप्शन है एस्टेटिन, सेकंड ऑप्शन है फ्रांसियम, थर्ड ऑप्शन है टाइटेनियम और फोर्थ ऑप्शन है जर्कोनियम। तो फ्रेंड्स, जिस प्रश्न का answer आपको पता हो उसका answer कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर लिखें। तो इस प्रश्न का राइट answer होगा डी जर्कोनियम। तो रेडियो एक्टिव तत्व कौन सा नहीं है? तो जर्कोनियम जो होता है एक रेडियो एक्टिव तत्व नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी मनुष्य के शरीर का सामान्य तापक्रम होता है। तो इस प्रश्न का आपके सामने चार ऑप्शन है। फर्स्ट ऑप्शन है 98 फ़ारेनहाइट, सेकंड ऑप्शन है 98 सेंटीग्रेड और थर्ड ऑप्शन है 68 फ़ारेनहाइट और फोर्थ ऑप्शन है 66 फ़ारेनहाइट। तो इस प्रश्न का राइट answer होगा 98 फ़ारेनहाइट। तो इस प्रश्न का राइट answer ए होगा। तो किसी मनुष्य के शरीर का सामान्य तापक्रम 98 फ़ारेनहाइट होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पक्षियों की हड्डियां होती है। तो पक्षियों की जो हड्डियां होती है फ्रेंड्स कैसी होती है? तो इस प्रश्न का राइट answer कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर लिखें। तो इस प्रश्न का राइट answer होगा सी। तो इस प्रश्न का राइट answer हो जाएगा सी। पक्षियों की जो हड्डियां होती हैं वातील होती हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? तो इस प्रश्न का राइट answer आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें फ्रेंड्स। आपके सामने इसका चार ऑप्शन है। तो इस प्रश्न का राइट answer हो जाएगा ए। तो इस प्रश्न का राइट answer जो होगा ए होगा फ्रेंड्स। तो भारत में सबसे ऊंची जो पर्वत चोटी होती है उसे हम गॉडविन ऑस्टिन के नाम से जानते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एड्स का कारण है। इस प्रश्न का जो चार ऑप्शन आपके सामने है, फर्स्ट ऑप्शन है बैक्टीरिया, सेकंड ऑप्शन है फफूंदी और थर्ड ऑप्शन जो है वायरस और लास्ट ऑप्शन है अमीबा। तो इस प्रश्न का जो राइट answer होगा फ्रेंड्स वायरस होगा। तो इस प्रश्न का राइट answer सी होगा। तो वायरस के कारण जो होता है एड्स फैलता है। तो इस प्रश्न का राइट answer सी होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन मिश्र धातु नहीं है? तो फ्रेंड्स आपको बताना है कि निम्न में से कौन मिश्र धातु नहीं है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है। इस प्रश्न का answer comment box में आप लिखें। तो इस प्रश्न का राइट answer होगा डी तांबा। तो फ्रेंड्स, जो तांबा होता है एक प्रकार का एक तत्व है, जबकि स्टील, पीतल और ब्रॉन्ज जो होता है एक मिश्र धातु है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि धूप के चश्मे की क्षमता होती है। तो फ्रेंड्स, आपको बताना है कि जो धूप के चश्मे होता है उसकी जो क्षमता होती है क्या होता है। तो इस प्रश्न का राइट answer आपका होगा ए जीरो डायोप्टर। तो इस प्रश्न का राइट answer हो जाएगा फ्रेंड्स ए जीरो डायोप्टर। धूप की जो चश्मा होती है उसकी जो क्षमता होती है जीरो डायोप्टर होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ओपेक का मुख्यालय कहाँ है। तो फ्रेंड्स, आपको बताना है कि ओपेक का मुख्यालय कहाँ पर है। तो आपके सामने इसका चार ऑप्शन है, इसमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है उसका answer कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर दें। तो इस प्रश्न का राइट answer हो जाएगा ए वियना। तो इस प्रश्न का राइट answer होगा ए ओपेक का जो मुख्यालय है वियना में है। और वियना कहाँ पे पड़ता है फ्रेंड्स? वियना जो होता है ऑस्ट्रिया में पड़ता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है एकमात्र अधातु है जो द्रव अवस्था में मौजूद है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स, जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स, इस प्रश्न का राइट answer बताएं आप कि एकमात्र अधातु है जो द्रव अवस्था में पाई जाती है। तो इस प्रश्न का राइट answer होगा ए ब्रोमीन। ब्रोमीन जो होता है एकमात्र अधातु है जो द्रव अवस्था में पाई जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सावित्री नदी कहाँ स्थित है। आपको बताना है कि सावित्री नदी कहाँ स्थित है। तो इस प्रश्न का राइट answer हो जाएगा आपका महाराष्ट्र। जो सावित्री नदी है महाराष्ट्र में स्थित है। तो इस प्रश्न का राइट answer होगा ए। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.